नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, बहुत सारे लोग मुझे व्हाट्सएप मैसेज करते हैं या कई बार कॉल भी करते हैं कि हमारी नस दब गई है, हमारी स्लिप डिस्क हो चुकी है, हमें सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो चुका है, वजह क्या है, आपको ये बीमारी क्यों लगी, और इसको आप एक पहले अपने एक तरीके से जो मैं आपको नुस्खा बताऊंगा उसे आप यूज़ करिए। अगर फिर भी आपको आराम नहीं मिलता है तो आपको जो मेरा नीचे दिया व्हाट्सएप नंबर होता है उसमें आप व्हाट्सएप कर सकते हैं मुझे। तो अपना जो सुझाव है या आपको फ़ायदा नहीं होता है वहाँ मुझे मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बात को ख़त्म करने के लिए औषधियाँ भी बहुत हैं, लेकिन जो आपके एक घर का नुस्खा है, जो एक बुजुर्गी है, अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको निश्चित तौर पर किसी न किसी हद तक या प्रारंभिक ही अवस्था में आपको दिक्कत है तो निश्चित तौर पर ठीक हो जाती है ये। चाहे वो दबी नस है, चाहे आपकी साइड का पेन है, चाहे घुटने का दर्द है, चाहे सर्वाइकल पेन है, चाहे डिस्क प्रॉब्लम है, क्योंकि सारे के सारे जितने भी हैं वातज रोग हैं। और वातज रोग होता है अस्सी प्रकार के होते हैं। कई बार आपने सिर्फ यही सुना है कि हमें डिस्क है, सर्वाइकल है, बहुत सारे ऐसे रोग हैं जो बाजुओं में ही होते हैं, बहुत सारे ऐसे रोग होते हैं जो सिर्फ पैरों में ही होते हैं। जैसे कुछ रोग ऐसे होते हैं कि पैरों की उंगलियों में होते हैं। तो ऐसे कुल मिलाकर के ये अस्सी प्रकार के होते हैं वातज रोग। वातज रोग दो जो दर्दों से संबंधित होते हैं, यानी कि बात जो है दर्दों का एक कारण है। तो दोस्तों, अब मैं एक थोड़ी सी सूचना देना चाहता हूं दोस्तों कि एक मेरा यूट्यूब के ऊपर चैनल और भी है, भानु स्वास्थ्य केंद्र करके, पर मैंने लगभग एक डेढ़ महीने से मैं उसके ऊपर वीडियो नहीं डाल रहा हूं। तो आप कृपया करके उसे भी, जो उसके अंदर मैंने नुस्खे बताए हैं उसे भी आप देख सकते हैं। और ये जो मैं मेरा चैनल है, ये नया चैनल जो है Dhanvantari Kripa Health Center, इसको भी आप फॉलो करिए। दोनों का आप कंपैरिजन करके कुछ नुस्खे ऊपर उस पर मिल जाएंगे आपको, कुछ नुस्खे इस वीडियो के ऊपर मिल जाएंगे। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि जो मेरा Dhanvantari Kripa Health Center है, मैं इसके ऊपर ही आजकल वीडियो डाल रहा हूँ। तो अब मैं आपको समझाने वाला हूँ कि आपने किस प्रकार जो है एक घर की औषधि कैसे तैयार करनी है और आपको औषधि बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो आप क्या करें, लेकिन उससे पहले आप मेरा सब चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। तो दोस्तों, अब बात आती है कि बहुत सारे बुज़ुर्ग लोग, आपके जो दादा लोग हैं या जिनके फादर बुज़ुर्ग हो चुके हैं, वो इस बात को जानते हैं। लेकिन आजकल इस भागा दौड़ी की ज़िंदगी में सभी लोग भूल चुके हैं। तो दोस्तों, मैं आज आपको याद दिलाता हूँ कि अगर आपको कहीं ऐसी दिक्कत है, सर्वाइकल है, डिस्क है, तो एक चम्मच आपने घिसना है, एक चम्मच आपने पीना है, या अपनी सब्जी में गर्म करके उसको डालना है। इसका तरीका मैं अभी बताने जा रहा हूँ आपको। करना क्या है आपको, अलसी का तेल दोस्तों बहुत ज़बरदस्त है अलसी का तेल। अलसी का चीज़ तेल जो है बहुत सारी बीमारियों को काटता है, बात को काटता है और ये अपने आप में एक औषधि है। दोस्तों अलसी जो है वो हमारे जो प्राचीन बुजुर्ग थे, जो पुराने ज़माने के लोग थे, उसका बहुत ज़्यादा प्रयोग करते थे। इसका अवलेह भी तैयार करते थे वो। उसको विधि को मैं भी जानता हूँ और जिसकी वजह से हमारे पुराने ज़माने के लोगों को सर्दियों में वो चीज़ तैयार करते थे, जिसकी वजह से उनको घुटने में दर्द, सर्वाइकल, गठिया कुछ नहीं होता था। अब आप क्या करिए, ज़रा वीडियो हो अगर लंबा हो जाए तो दोस्तों तो पूरा देखिएगा, बहुत सारी इसमें बारीकी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों क्या करते थे कि एक चम्मच वो अलसी का तेल लेते थे और उसमें क्या करते थे, जैसे जहाँ आपको दर्द है, घुटने में है, पीठ में है, जहाँ भी है, वहाँ मालिश करिए, यानी कि ऑब्जर्व करा दीजिए वहाँ। लेकिन इसको तैयार कैसे करना है ये भी आप सुन लीजिए, क्योंकि जब भी हम बॉडी के अंदर कोई भी ऑयल इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर नमक ज़रूर होना चाहिए। उसको, उस तेल को आपने सिद्ध करना है और सिद्ध करने का तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो तेल को आपने किस तरह सिद्ध करना है, आप क्या करें कि जितना आप बनाना चाहें, सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, पाँच सौ ग्राम, आप उस तेल के अंदर उसको कढ़ाई में डाल दीजिए। और मान लिया आपने आधा किलो तैयार करना है, तो आधा किलो जब तेल तैयार करना है तो उसके अंदर कम से कम दो चम्मच, दो चम्मच छोटे चम्मच डाल दीजिए। छोटे चम्मच तीन भी चलेंगे, छोटे छोटे चम्मच तीन चम्मच डाल दीजिए, बड़ा हो तो डेढ़ चम्मच डाल दीजिए और उसको पानी की कटोरी में घोल दीजिए। और उस पानी की कटोरी में जैसे आप उसको कितना डालें, एक कटोरी या आधी कटोरी उसको पानी में घोल दीजिए उस नमक को, और तेल के अंदर उसको मिला दीजिए। और मिलाने के बाद आप उसको फिर कढ़ाई के ऊपर रखिए और हल्की आंच के ऊपर उसको बनाइए।
पकाइए उसको। जब वो आपका पानी जल जाएगा, आप कढ़ाई में जैसे हम पकौड़े तलते हैं, पहले देखते हैं पानी में उसके छींटे मार के उसमें तड़तड़ हो जाती है। तो जब ऐसी स्थिति बन जाए तो आप समझ लीजिए कि वो पानी जल चुका है और आपका जो तेल है वो बिल्कुल तैयार है। इसमें क्या होता है कि हमारी बॉडी में तेल जो है प्रवेश तब करता है अगर उसके अंदर नमक हो। ये तरीका जो है एक बहुत ही प्राचीन है, लेकिन कई लोग खाली भी मालिश कर लेते हैं। कई जैसे तिलों का तेल हो गया उसको भी यूज़ करते हैं। लेकिन जब कभी आपने कोई तेल मसाज के लिए यूज़ करना है तो दोस्तों उसको आप सिद्ध कर लीजिए। सिद्ध करने का तरीका मैंने आपको बता दिया। चाहे आप कोई सा भी तेल मालिश के लिए तैयार कर रहे हैं, उसके अंदर नमक ज़रूर होना चाहिए, तब वो आपके जो शरीर के पोर हैं उनके ज़रिए वो अंदर जाएगा और आपकी जहाँ भी दर्द है उसके ऊपर फिर पूरा काम करेगा। अब इसके बाद इसको खाने का तरीका क्या है? खाने का इसका बहुत सारा जो आसान तरीका है दोस्तों, वो कैसे करेंगे आप? मान लीजिए आप घर में कोई भी दाल सब्ज़ी खा रहे हैं, तो अपनी दाल या सब्ज़ी जो भी आप बनी है आपके पास घर में बनाई है, उसमें जो छौंक है, जो तड़का है, आप उसी तेल में लगाइए। उसमें आप जीरा डाल लीजिए, थोड़ी सी आप लाल मिर्च डाल लीजिए स्वादानुसार, और उसी में छौंक लगाइए। और उसमें आप एक या दो चम्मच भी डाल सकते हैं। अगर आपने तड़के में खाना है तो कम से कम दो चम्मच आप यूज ज़रूर करें और छौंक लगा दीजिए और अपनी दाल सब्जी खाइए। दोस्तों मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, जो व्यक्ति ऐसा करता है और जो अपनी स्पाइन का ठीक ढंग से ध्यान रखता है, और मान लिया अगर आपको दिक्कत हो जाती है तो इसका प्रयोग करिए। और कुछ दिनों तक जैसे नीचे से कोई बाल्टी उठाना, ज़्यादा भार उठाना, बाइक के ऊपर बैठना या जंप मारना या दौड़ना, जिम करना, ये सारे के सारे जो काम हैं आपको अवॉइड करने पड़ेंगे। और जैसे फिर आप नॉर्मल स्थिति में आते हैं, फिर अपना जो काम है आपका फिर कर सकते हैं। ये दोस्तों छोटे-छोटे कॉमन पॉइंट होते हैं, हम इस चीज़ को नज़रअंदाज कर जाते हैं कि हमने किसको, किस चीज़ को हमें इतनी बड़ी समस्या होने वाली है, हमें इस चीज़ को कैसे जो है हैंडल करना है, ये बहुत बड़ी बात है। तो कहने का मतलब है हम डायरेक्ट ही सीधे कई बार ऐसे प्रयोग कर लेते हैं, एक्सरसाइज कर लेते हैं या कहीं से झटका लगवा लेते हैं। तो दोस्तों मेरी प्रॉपर सलाह ये है आपको कि पहले कभी भी बिना वजह अगर आपको स्पाइन में कहीं भी आपको ऐसी दिक्कत होती है तो कहीं से आप झटका वगैरह ना करवाएं। और इसके लिए मैं थोड़ा सा आपको एक बता देता हूँ, आप ये वायु मुद्रा ये ज़रूर करें, जिसको भी किसी प्रकार की दर्दों से संबंधित प्रॉब्लम है। जैसे ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये दो उंगलियाँ जो हैं, ये, ये वाली, इसको अंगूठे की जड़ में देना है और ये उंगलियाँ जो हैं वो सीधी रहनी चाहिए ऐसे।
अब देखिए, आपने कभी तजर्बा करना कि जो व्यक्ति दर्द से पीड़ित होगा या गठिया से पीड़ित होगा, कभी गठिए वाला मरीज पकड़ लेना आपने और उसको बोलना ऐसे करो, तो दोस्तों वो ऐसे करेगा, ऐसे। अगर आप उसकी उंगलियां सीधी करने की कोशिश करेंगे तो उसको पूरी के पूरी बाजू में दर्द होगा, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो देखिए ये ये बात की नाड़ियाँ जो है वो टाइट हो जाती हैं, बात की नाड़ी जो है सेंटर में ये टाइट हो जाती है इससे, यानी कि हमारा जो बात है वो शुद्ध हो जाता है इससे। तो इस प्रयोग से अगर आप ऐसे करेंगे साथ में तो दोस्तों आप वैसे ही ठीक हो जाएंगे, दवाइयों के चक्कर में आप नहीं पड़ेंगे और घर बैठ के भी आप अपना इलाज कर सकते हैं। अगर आपका मान लीजिए इससे फ़ायदा नहीं होता है या आपको दवाई भी खानी पड़ रही है, तब भी आप इस चीज़ का इस्तेमाल साथ में कर सकते हैं, क्योंकि ये दवाई नहीं है। जिस प्रकार हम घरों में सरसों के तेल का तड़का लगाते हैं या घी में तड़का लगाते हैं, सिस्टम सिर्फ वही है। लेकिन आपने जो मालिश वाला तेल जो मैंने बताया उसको सिद्ध करने का तरीका वो कृपया आप उसी ढंग से करें। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।